नमस्कार दोस्तों, कैसे हैं आप सभी? उम्मीद है आप अच्छे और स्वस्थ होंगे और Bihar Anm 8853 भर्ती प्रक्रिया में ज्वाइनिंग का इंतजार कर रहे होंगे कि कितनी जल्दी Bihar Anm 8853 पदों की ज्वाइनिंग प्रक्रिया प्रारंभ हो जाए। हम लगातार आपको Bihar Anm 8853 भर्ती प्रक्रिया से संबंधित महत्वपूर्ण अपडेट आपको दे रहे हैं। हमारे द्वारा दी गई सभी अपडेट मीडिया रिपोर्ट एवं आयोग द्वारा दी गई जानकारी के माध्यम से होती हैं। दोस्तों, आज हम इस वीडियो के माध्यम से आपको बताएंगे कि Bihar Anm 8853 भर्ती प्रक्रिया में ज्वाइनिंग का शेड्यूल जारी किया गया है, उसके विषय में क्या निर्देश जारी हुआ है। उसके बाद आपको बताएंगे कि सीएम नीतीश के हाथों मिलेगा 8853 एएनएम को नियुक्ति पत्र, स्वास्थ्य विभाग ने की है घोषणा। दोस्तों, अभी हमारे चैनल Sarkari RNA को सब्सक्राइब कीजिए, वीडियो को लाइक करके शेयर जरूर कीजिए और वीडियो को पूरा देखिए, तभी आपको संपूर्ण जानकारी मिलेगी। सीएम नीतीश के हाथों मिलेगा 8853 एएनएम की नियुक्ति पत्र, स्वास्थ्य विभाग ने की है घोषणा। स्वास्थ्य विभाग में लगातार डॉक्टरों एवं स्वास्थ्य कर्मियों के विभिन्न पदों पर अस्थायी नियुक्ति की जा रही है। ऐसे में भारी संख्या में नए नियुक्ति कर्मियों के राज्य स्तरीय समारोह के जरिए नियुक्ति पत्र देने का फैसला किया गया है। दरअसल लगभग 8853 पदों की वैकेंसी पर एएनएम की नियुक्ति की जाएगी। वहीं स्वास्थ्य विभाग में लगातार डॉक्टरों एवं स्वास्थ्य कर्मियों के विभिन्न पदों पर अस्थायी नियुक्ति की जा रही है। ऐसे में भारी संख्या में नए नियुक्ति कर्मियों को राज्य स्तरीय समारोह के जरिए नियुक्ति पत्र देने का फैसला लिया गया। हालांकि सूत्रों के अनुसार अभी तक इसकी आधिकारिक घोषणा नहीं की गई है, लेकिन खुशखबरी मिल सकती है कि सीएम नीतीश के हाथों ही मिलेगा 8853 एएनएम को नियुक्ति पत्र। दोस्तों, हमने भी आपको पिछले वीडियो के माध्यम से भी बताया था कि Bihar Anm 8853 भर्ती प्रक्रिया को जल्द से जल्द पूरा कराने के संबंध में भी सीएम नीतीश कुमार ने अधिकारियों को भी निर्देश दिया है और Bihar Anm 8853 भर्ती को जल्द से जल्द भरा जाए और अधिकारी स्वयं इसकी समीक्षा करें। तो एक, एक बात इसमें क्लियर है कि Bihar Anm 8853 भर्ती प्रक्रिया की ज्वाइनिंग सितंबर या अक्टूबर माह में प्रारंभ हो सकती है, क्योंकि आपको तो पता ही होगा बिहार में 10,709 एएनएम की भी नियुक्ति की जानी है। ऐसे में जो पिछली भर्ती एएनएम की है 8853 भर्ती प्रक्रिया को सबसे पहले भरा जाएगा। उसके बाद Bihar Anm 10,709 एएनएम की भर्ती की ज्वाइनिंग प्रक्रिया प्रारंभ की जाएगी। Bihar Anm 8853 भर्ती प्रक्रिया की ज्वाइनिंग का शेड्यूल की अगर बात करें तो ये शेड्यूल सितंबर से अक्टूबर माह में प्रारंभ हो सकता है। आयोग से मिली जानकारी के मुताबिक Bihar Anm 8853 भर्ती प्रक्रिया की ज्वाइनिंग की फाइल परिवार कल्याण विभाग में भेज दी गई है। अब परिवार कल्याण विभाग सभी जिलों में एएनएम के खाली पड़े पदों का डाटा तैयार कर रहा है। जैसे ही Bihar Anm 8853 पदों में होने वाली भर्ती प्रक्रिया में ज्वाइनिंग प्रक्रिया का डाटा तैयार कर लिया जाएगा तो यूपी परिवार कल्याण विभाग पदों में होने वाली ज्वाइनिंग प्रक्रिया की नोटिस अपनी वेबसाइट के माध्यम से छात्रों को जारी करके सूचना देगा। आइए बात करते हैं कि Bihar Anm 8853 भर्ती प्रक्रिया में ज्वाइनिंग की सूचना छात्रों को कैसे मिलेगी। तो हम आपको बता दें कि आयोग Bihar Anm 8853 भर्ती में ज्वाइनिंग प्रक्रिया के संबंध में सबसे पहले अपनी वेबसाइट के माध्यम से नोटिस जारी करके अभ्यर्थी को सूचित करेगा। फिर उसके बाद आयोग अभ्यर्थी के मोबाइल नंबर एवं ईमेल आईडी पर मैसेज के माध्यम से सूचना देगा। अगर मैसेज के माध्यम से छात्रों को सूचना नहीं प्राप्त होती है तो अंतिम चरण में आयोग चयनित अभ्यर्थियों के पास लेटर डाक के माध्यम से भेजकर ज्वाइनिंग प्रक्रिया के संबंध में सूचना देगा। अगर किसी भी अभ्यर्थी का मोबाइल नंबर या ईमेल आईडी बंद है तो उसको चालू रखें, क्योंकि आयोग इसी के माध्यम से सूचना देगा। ज्वाइनिंग प्रक्रिया सभी अभ्यर्थियों की एक साथ नहीं होगी। सबसे पहले यूआर कैटेगरी में जितने पद हैं यूआर कैटेगरी के कैंडिडेट को भरा जाएगा। उसके बाद एससी, एसटी, ओबीसी में सफल अभ्यर्थियों का चयन किया जाएगा। कुछ यूट्यूबर लगातार अफवाह ये फैला रहे हैं कि दोबारा रिजल्ट भी जारी किया जा जाएगा, मेरिट फिर से नहीं बनेगी और कट ऑफ फिर बदलेगा और डॉक्यूमेंट वेरिफिकेशन प्रक्रिया फिर होगी। तो आप लोगों को हम बतवा बता दें कि आप लोग ऐसी अफवाह से दूर रहें। आप लोगों को पता ही होगा, सभी भर्ती की एक नियमावली होती है, उसी नियमावली के अनुसार सभी अधिकारियों को कार्य करना पड़ता है। अभी तक किसी भी भर्ती का रिजल्ट फिर से नहीं बदला गया और कॉपी कंप्यूटर आधारित प्रणाली से ही चेक होती है और कॉपी कंप्यूटर आधारित प्रणाली से चेक होने के बाद आयोग के पास जाती है तो आयोग रिजल्ट घोषित करता है। तो अब कोई सवाल ही नहीं बनता कि रिजल्ट दोबारा बनेगा और फिर भी कॉपी चेक होगी। ऐसी अफवाह से आप लोग दूर रहें। हाँ, डॉक्यूमेंट वेरिफिकेशन प्रक्रिया दोबारा ज्वाइनिंग के दौरान होगी और आपके सभी डॉक्यूमेंट का सत्यापन किया जाएगा। तो आप लोग अपने सभी डॉक्यूमेंट को क्लियर रखें। जैसे ज्वाइनिंग की तिथि का ऐलान होगा तो आपको अपने सभी डॉक्यूमेंट को आयोग के पास ले जाना होगा।